आई पी अल दो हजार बीस कुलन जो प्रा आर्चर ने साथ साल पहले कर दी थी भविशिवानी क्रिस गेल नहीं बना पाएंगे शतक ट्वीट हुआ वाइरल इंग्लेंड के तेज गेंदबास जो प्रा आर्चर सोशल मीडिया पर हमेशा चाहे रहते हैं वजए है उनकी सटीक भविशिवानिया ऐसा लगता है कि क्रिकेट की दुनिया में आने वाले दिनों में क्या कुछ होने वाला है इसके बारे में उन्हें पहले से ही जानकारी होती है किसी भी मैच में बड़ी घटना के बाद फैंस उनके पुराने ट्वीट को खंगालते हैं और फिर उन्हें मौझूदा घटना से जोड़ कर देखते हैं जो कुछ भी अपनी पुरानी ट्वीट में लिखते हैं ठीक वैसा ही होता है अब किंग सिलेवन के पंजाब के विस्पोटक बल्लेबास क्रिस गेल क्रिस गेल के निन्यान में रनाउट होने के बाद आर्चर का 7 साल पुराना ट्वीट वायल हो रहा है क्या लिखा था आर्चर ने पुराने ट्वीट में? जो प्रा आर्चर ने 22 फरवरी 2013 को राद 10.30 बजे एक ट्वीट किया था जिसमें उन्होंने लिखा था कि अगर वो बल्लिंग कर रहे होते तो फिर क्रिस गेल को शतक पूरा करने नहीं देते ठीक वैसा ही शुकरवार की राद को हुआ मैच के 19 फर ओवर में गेल जो प्रा आर्चर की तीसरी गेंद पर शानदार छक्का लगा कर 99 के स्कूर पर पहुँच गए गेल के बले से एक और शतक लगना करे था लेकिन चौथी गेंद पर वो बोल्ड हो गए गेल ने मिलाया हाथ आउट होने के बाद क्रिस गेल जला गए और उन्होंने बैट को दूर मिड़ विकेट की तरफ फेंग दिया लेकिन पैवेलियन लोटते समय उन्होंने आर्चर से हाथ भी मिला आर्चर ने खुद वो तस्वीर भी ट्वीट की है जिसमें गेल उन्होंने लिखा है कि वो अब भी बॉस है जुक्रा का पुराना ट्वीट खासा वाइरल हो रहा है लोग जुक्रा आर्चर को शाबाशी दे रहे हैं गेल ने इस मैच में चार ओवर की गेंदवाजी में दो विकेट लिए पावर्ड बाइ आर्थ्रोस्वीनिग अ डेडिकेट अर्थ्रोस्कोपी और स्पोर्स इंजिर्म